सब कु जानते वे भी वह यहां नहीं आई सब कु जानते वे भी वह यहां नहीं आ सकता है सब कु जानते वे भी वह जा रही है सब कु जानते वे भी आपने नहीं बताया गाइज ऐसे sentences अब डेली लाइफ में यूज करते हो तो इस टाइब के sentences को English में कैसे बोला जाता है, आज किस वीडियो में मैं आपको बदाने वाली हूँ तो सबसे पहले गाइश देखते हैं इसका structure, सबसे पहले आपको यूज करना है knowing everything and then लगाना है sentence, sentence आपका जैसा होगा उस टाइब से आप translate करोगे तो समाझ लेते हैं example से, सब कुछ जानते हुए भी वह यहां नहीं आई तो सबसे पहले दोस्तों according to rule आपको यूज करना है knowing everything इसके बाद लगाना है sentence, sentence है वह यहां नहीं आई अब यह sentence है past indefinite का और past indefinite का negative वाला structure हो जाता है subject plus did not plus verb की first form and then object तो वह यहां नहीं आई तो इसका English बनेगा she didn't come here तो आपका complete sentence हो गया दोस्तों knowing everything she didn't come here it means सब कु जानते हुए भी वह यहां नहीं आई clear? अगला example है सब कु जानते हुए भी वह नहीं जाएगी तो सबसे पहले आपको लगाना है knowing everything and then लगाना है sentence sentence है वह नहीं जाएगी तो यह sentence है future indefinite का और future indefinite का structure हो जाता है subject plus will plus verb की first form and then object यहां पे negative sentence है तो will के बाद आपको लगाना होगा not तो इसका English बनेगा she will not go तो आपका complete sentence हो गया दोस्तो knowing everything she will not go it means सब कु जानते हुए भी वह नहीं जाएगी clear? अगला example है सब कु जानते हुए भी वह यहां नहीं आ सकता है तो सबसे पहले उज़ करना है knowing everything इसके बाद लगाना है sentence sentence है वह यहां नहीं आ सकता है तो यह sentence है guys model का तो इसका structure हो जाता है subject प्लस cannot प्लस वर की first form and then object तो इसका English बनेगा he cannot come here तो आपका complete sentence हो गया दोस्तो knowing everything he cannot come here it means सब कु जानते हुए भी वह यहां नहीं आ सकता है clear? अगला example है सब कु जानते हुए भी वह जा रही है तो सबसे पहले उज़ करना है knowing everything and then लगाना है sentence sentence है वह जा रही है तो यह sentence है guys आपका present continuous का और present continuous का आपका structure हो जाता है subject प्लस is MR प्लस वर की fourth form and then object तो वह जा रही है तो इसका English बनेगा she is going तो आपका complete sentence हो गया दोस्तो knowing everything she is going it means सब कु जानते हुए भी वह जा रही है clear अगला example है सब कु जानते हुए भी आपने नहीं बताया तो सबसे पहले according to structure आपको यूज करना है knowing everything इसके बाद लगाना है sentence sentence है आपने नहीं बताया तो यह sentence है past indefinite का और past indefinite का structure हो जाता है subject plus did not plus verb की first form and then object इहाँ पर negative sentence है तो इसका English बनेगा you didn't tell तो आपका complete sentence हो गया दोस्तो knowing everything you didn't tell एट में इन सब कु जानते हुए भी आपने नहीं बताया clear गाईस ऐसा sentences भी आप daily life में यूज करते हो जैसे मेरी बेटी बजार जाने को ठानली है उसने बाई खरीदने का ठानलिया था मैं आपको पढ़ाने को ठानली हूँ मेरी बहन डॉक्टर बनने को ठानली है उसने शादी करने को ठानलिया है गाईस इस टाइप के sentences भी आप यूज करते हो तो जब ऐसे situation आजए गाईस तो आप इसे English में कैसे बोलोगे तो सबसे पहले देख लेते हैं इसका structure सबसे पहले दोस्तों आपको यूज करना है subject plus have या has आप यूज करोगे present time में यदि subject आपका he, she, it और कोई third person singular हो तो आपको लगाना है has और यदि subject आपका I, you, we, they और plural हो तो आपको यूज करना है have कब present time में यदि दोस्तों आपको past time में यूज करना होगा तो आप लगाऊगे had all subject के साथ इसके बाद लगाना है determine plus to plus verb की first form and then object तो गाईस देखते हैं example मेरी बेटी बजार जाने को ठानली है कब present time में ठानली है तो सबसे पहले according to rule आपको यूज करना है subject subject है मेरी बेटी it means my daughter अब my daughter आपका subject है यानि singular तो singular के साथ आप क्या लगाऊगे has इसके बाद rule कहता है कि आप यूज करो determine plus to इसके बाद verb की first form verb है बजार जाना it means go to market तो आपको complete sentence हो गया दोस्तो my daughter has determined to go to market it means मेरी बेटी बजार जाने को ठानली है clear अगला example है उसने बाई खरिदने को ठानली आथा कब ठानली आथा past time में तो सबसे पहले यूज करना है subject according to rule subject है he इसके बाद ये sentence है past का प्लस टू प्लस वर्ब की first form वर्ब है बाई खरिदना it means पर्सेज अ बाई तो आपको complete sentence हो गया दोस्तो he had determined to पर्सेज अ बाई इट में उसने बाई खरिदने को ठानली आथा clear अगला example है मैं आपको पढ़ाने को ठानली हूँ तो सबसे पहले लगाना है subject subject है I और I के साथ आपको यूज करना है have क्यूं? क्योंकि ये sentence है present का और present में आपको यूज करना है have या have तो subject आपका I है और I के साथ आपको यूज करना है have इसके बाद आपका rule कहता है कि आप यूज करो determine plus to plus verb की first form and then object तो यहाँ पर गाईस आपका verb है आपको पढ़ाना it means teach you तो आपका complete sentence हो गया दोस्तो I have determined to teach you it means मैं आपको पढ़ाने को ठानली हूँ clear? अगला example है मेरी बहन डॉक्टर बनने को ठानली है तो सबसे पहले गाईस आपको according to rule यूज करना है subject कि आपका subject है singular और singular के साथ यूज करना है has इसके बाद दोस्तो आपका rule कहता है कि आप यूज करो determine plus to plus verb की first form verb है doctor बनना it means become a doctor तो आपको complete sentence हो गया दोस्तो my sister has determined to become a doctor it means मेरी बहन डॉक्टर बनने को ठानली है clear? अगला example है उसने शादी करने को ठानलीया है तो सबसे पहली यूज करना है subject subject है he और he के साथ यूज करना है has plus determine plus to plus verb की first form verb है शादी करना it means get married तो आपको complete sentence हो गया दोस्तो he has determined to get married it means उसने शादी करने को ठानलीया है तो बस गईस आज के लिए इतना ही मिरती हूँ next वीडियो में I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा तो आप determine and knowing everything से एक एक sentence comment section में बना कर जरूर लिखे Thank you